चाटे की स्टार्टिंग में एक वंडर्फल स्टोरी बताई गई है एक पेंटर के बारे में जिनका नाम था गुद्धाउजी जो 8 सेंचुरी में रहते थे उनकी जो लास्ट पेंटिंग थी वो थी एक लैंडसकेप की पेंटिंग जिसे टैंग के एंपरर ने जिनका नाम था जुएन जौंग उन्होंने बनाने के लिए कहा था जिससे वो अपने पैलेस की वाल्स को डेकोरेट करना चाहते थे तो जो पेंटर थे वो दाउजी उन्होंने उस पेंटिंग को एक स्क्रीन के पीछे छुपा रखा था ताकि वो सर्फ एंपरर को ही उसे दिखा सके और जब वो एंपरर को अपने लैंडसकेप की पेंटिंग दिखाते हैं तो एंपरर काफी समय तक उनकी पेंटिंग की तारी जो painter होते हैं वो emperor को कहते हैं कि वो mountain के foot की तरफ या mountain के नीचे की तरफ बनी हुई एक cave को देखें जिसमें एक spirit रहती है और उसके बाद जैसे ही painter clap करते हैं वो cave का जो दर्वाजा होता है वो एकदम से खुल जाता है इसके बाद वो कहते हैं कि इस cave के अंदर जो है वो बहती magnificent है बहती marvelous है और उसे हम शब्दों में नहीं बता सकते हैं तो इसलिए मैं आपको अंदर जाने का रास्ता दिखाता हूं और ऐसा कहते ही वो painter जो है वो cave के अंदर चला जाता है और जैसी वो अंदर जाता है जो entrance होती है cave की वो बंद हो जाती है और इससे पहले जो emperor था जो बिलकुल shock में था वो कुछ कहते भी उससे पहले ही वो जो painting थी वो उस दिवार से एकदम गायब हो गई और उस दिवार पर वो दाउजी के एक ब्रश का एक निशान तक नहीं बचा था और उस समय के बाद वो artist जो थे उनको इस दुनिया में किसी ने भी नहीं देखा था इसके बाद author हमें बताते हैं कि इस टाइप की जो stories होती है वो Chinese classical education में बहुत ही important part play करती है और जो Confucius और Zhuangzi की books है जो कि वहाँ के philosophers है इस टाइप की stories उनकी books में बहुत सारी है इस टाइप की stories जो है यह teachers को help करती है जिससे वो अपने students को guide कर सके हैं साई direction में और इन short stories के अलावा यह हमें deeply समझाते हैं उस energy के बारे में उस spirit के बारे में जिससे उस समय art को समझा जाता था इसके बाद author हमें एक और story बताते हैं जो एक और famous painter की होती है जिन्होंने एक dragon की painting बनाई दी पर वो उस dragon की आँखों को नहीं paint कर रहे थे क्योंकि उन्हें लगता था कि अगर वो उन dragon की suitable लगती है represent करने के लिए western painting को ये story है 15th century की जिसमें ant work जो एक blacksmith होता है यानि एक लोहार होता है जिसे quentin matches भी कहा जाता है उन्हें प्यार हो जाता है एक painter की daughter से पर उन लड़की के जो father थे वो quentin को अपना son-in-law accept नहीं कर रहे थे उनके profession के कारण तो इसी लिए जो quentin होते हैं वो एक बार उनके father के studio में जाते हैं और वहाँ पर एक fly या फिर एक मक्की को paint करते हैं उस लड़की के father के panel पर या canvas पर और वो उन्हें इतनी detailed way में paint करते हैं कि वो एकदम real लग रहा होता है और जब उनके father अपने studio में आते हैं तो वो उस मक्की को उड़ाने की कोशिश करते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि वो actual में एक असली मक्की होती है पर फिर उन्हें समझ में आता है कि actual में वो एक painting है और उसके बाद वो quentin को अपने studio में एक trainee जैसे रख लेते हैं और उनकी शादी भी करवा देते हैं अपनी daughter से और जो quentin होते हैं वो उस time के एक सबसे famous painter बन जाते हैं तो यह जो दो stories थी यह हमें दो art forms के बारे में समझाती है एक जो European art form है जो illusionistic likeness को बताता है कि एक painting बिलकुल real लगनी चाहिए और दूसरी तरफ जो Asian paintings है वो inner life या फिर spirit के importance को बताती है जो Chinese story है जिसमें emperor उस painter को एक painting बनाने के लिए कहते हैं उसमें वो emperor काफी ज्यादा तारीफ करते हैं उस painting के outer appearance की पर उसकी बाद जो artist होता है वो उन्हें actual meaning बताता है उनके art का वो बताता है कि emperor जो होता है वो अपनी territory को rule कर सकता है जिसे उसने conquer किया है पर सरफ एक artist ही जानता है अपने अंदर की तरफ का रास्ता या फिर एक spiritual वे अपने आपको समझने का जो the word है उसका खुद का ही मतलब है एक रास्ता या फिर एक procedure या फिर एक mysterious work इस universe का और जो painting थी वो अब जा चुकी है और जो artist है उन्होंने अपना goal को achieve कर लिया है जो है किसी भी material appearance से उपर है जो की हमें अपनी inner life के बारे में बताता है हमारी spirit के बारे में बताता है जो classical Chinese landscapes हैं वो इसलिए नहीं बनाये जाते हैं कि वो reproduce कर सके वो हमें दिखा सके एक actual view को जैसा कि एक western figurative painting हमें बताती है जो European painters होते हैं वो चाहते हैं कि हम उनके point of view से उनकी paintings को देखे जैसे बिल्कुल वो अपनी painting को देखते हैं बिल्कुल एक specific angle से पर जो Chinese painter है वो सिर्फ एक single viewpoint को choose नहीं करते हैं उनका जो landscape या फिर उनकी जो painting होती है वो actual में real नहीं होती है जो उनकी paintings को देखता है वो किसी भी point से उन paintings में जा सकता है उसमें travel कर सकता है यानि उसे देख सकता है किसी भी point से किसी भी point तब जो artist है वो एक रास्ता बनाता है उस painting में जिससे जो देखने वाला होता है उनकी painting को वो उनकी painting को अच्छे से देख सके उनके पात को follow कर सके नीचे से उपर की तरफ या उपर से नीचे की तरफ बिलकुल एक leisurely movement में बिलकुल आराम से जैसा देखने वाला देखना चाहता है और ये जो concept है वो और ज्यादा effective हो जाता ह है एक horizontal scroll के case में ये एक ऐसी painting होते है जिसे हम धीरे धीरे खोलते हैं एक section से दूसरे section की तरफ और उसे roll करते हैं दूसरे section में जाने के लिए ऐसा करने से हम एक time का dimension भी add कर देते हैं उस painting को देखते समय और ऐसा किसी भी दूसरे form of painting में नहीं देखा जाता है और इस type की paintings मे active participation भी जरूरी होता है viewers का और वो खुद ही decide करते हैं कि उन्हें कितने pace से आगे travel करना है उस painting में आगे देखना है उस painting को और इस type का participation जो होता है ऐसी paintings को देखते समय वो physical as well as mental होता है जिसमें ओ धीरे धीरे painting के sections को खोल रहा है और साथ ही मैं आराम से उस painting को समझने का मौक मिल रहा है जो Chinese painters होते हैं वो यह नहीं चाहते हैं कि आप उनकी आखो से उस painting को देखो या फिर उनके नजरीये से उनकी paintings को देखो पर वो चाहते हैं कि आप उनके mind में जाकर देखो यह समझो कि उन्होंने इस painting को क्यों बनाया है और यह समझें कि वो इस painting से उन्हें क्या स शान शुई के नाम से जिसका actual meaning है mountain water और इन दोनों को ही साथ में use किया जाता है represent करने के लिए landscape word को और जो landscape होता है उसमें दो से ज्यादा elements होते हैं image के जो represent करते हैं दो complementary poles को जिसका मतलब है कि वो दोनों ही एक दूसरे के बिना अधूरे हैं वो एक दूसरे को complete करते हैं और यही reflect करता है Taoist view of universe को जिसमें जो mountain है वो yang है जो की उपर की तरफ जा रहा है heaven की तरफ जो stable है warm है dry है क्योंकि वो sun में है और जो दूसरा part है वो है water जिसे yin कहते हैं जो की horizontal है हमारी earth पर rest कर रहा है जो की moist है fluid है और cool है जो yin है वो feminine aspect को represent करता है इस universe की energy को और जो yang है वो masculine line और active part को represent करता है इस universe के और इन दोनों के बीच में जो interaction होता है वो ही fundamental notion है fundamental चीज है दाविजम की और जो सबसे common चीज है जो बार-बार अंदेखी कर दी जाती है वो है जो third element है जो की है the middle void और ये वो जगह है जहां इन दोनों का interaction होता है जिसे हम compare कर सकते हैं एक योगिक practice से प्रनायाम जिसे हम कहते हैं जिसमें हम breathe in करते हैं retain करते हैं अपनी breathe को और breathe out करते हैं यानि सास अंदर लेते हैं सास को रोक के रखते हैं फिर सास बाहर की तरफ छोड़ते हैं और जब हम अपनी सास को रोकते हैं वो ही ये middle void है जहांपर meditation actual में होती है और अगर हम इस step क हटा दें और सिर्फ breathe in या breathe out करें तो कोई meditation नहीं होती है इसी लिए ये बहुत ज्यादा जरूरी है और यही हमें importance बताता है उस unpainted space का जो कि एक Chinese landscape में होती है जिसके बिना एक Chinese landscape अधूरा होता है और ये वही जगह है जहांपर humans का main role होता है ये वो space है heaven और earth के बीच में औ में जो है heaven और earth और इसी लिए जो humans है उनकी presence का काफी importance है और जो franquise chang होते हैं वो humans को the eye of the landscape कहते हैं वो ही है जो actual में इन landscapes की आखे है एक important part है इस landscape का और humans वो नहीं है जो इन बड़े-बड़े पहाड़ों के बीच में कहीं खो जाए या उप्रेस हो जाए तो यहां तक की जो story थी वो एक excerpt थी यह एक छोटा सा part थी landscape of the soul, ethics and spirituality in Chinese painting का और इसके बाद author हमें एक article के बारे में बताते हैं जिने ब्रिंदा सूरी ने लिखा था हिंदुस्तान टाइम्स के लिए 28 August 2005 में जिसकी heading है Getting Inside Outsiders Art इसमें बताया गया है जब french painter Jean Dubuffet ने present किया था concept art brad का या फिर जो raw art होती है उसका 1940 में उस समय पर जो untrained artist का art होता था उसमें किसी का भी interest नहीं होता था और इसकी yield beginning, एक slow beginning के बार ये outsiders art धीरे धीरे करके जो fastest growing area बन गई interest का complimentary art में हो भी internationally ये जो category है art की जिसे outsiders art कहा जाता है इसे describe किया जा सकता है कि ये एक art है उन लोगों की जिनके पास कोई right नहीं है एक artist बनने का क्यूंकि उनके पास कोई भी formal training नहीं है art के बारे में पर फिर भी वो अपने talent को अपने artistic insight को अपने art को showcase करते हैं और इन लोगों का जो work होता है इन लोगों का जो art होता है वो बिलकुल different होता है जो हमारे mainstream artist होते हैं या फिर जो normal artist होते हैं उनसे और जिस time पे डूबफिट ने इस concept को बताया था उस time पर इंडिया में एक untutored artist ने एक untutored genius ने जिनके पास कोई भी training नहीं थी उन्होंने एक paradise create कर दिया था या फिर एक ब garden बना दिया था जिसे उन्होंने पूरी तरीके से sculpt किया था या पूरी तरीके से बनाया था stone से और recycle material से जिसे आज के time में हम rock garden कहते हैं और इसे जिसने बनाया था उनका नाम था नेक चन नेक चन जो थे वो 80 years के हो गए थे और वो इस जगह के director भी थे और यह माना जाता है कि उनका इंडिया का biggest contribution था outsiders art की तरह और जो 15th issue था या जो 15th print था 2005 में raw vision एक UK की जो magazine थी जो की basically outsiders art को publish करती थी उन्होंने feature किया था नेक चन को और उनके rock garden sculptures को as woman by the waterfall के नाम से अपनी anniversary issue में या अपने annual issue में cover page पर और यह जो art brand या फिर जो raw art थी यह ऐसे type के works थे या ऐसे type के art थे जो की बिलकुल raw state में थे और अपने cultural और artistic influences को बताते थे यह बताते थे कि कुछ भी एक tin से लेकर एक sink तक या फिर कुछ broken down car से किसी भी चीज को लेकर हम art को create कर सकते थे और इस चीज को नेक चन काफी हुचाईयों तक ले गए थे और यह जो उनका art था उन्हें माना जाता था कि वो एक outstanding testimony है या फिर एक सबूत है इस बात का कि एक अकेला आदमी कितना difference create कर सकता है जब वो अपने dreams को या अपने सपनों को सच करने की ठान लेता है जो Swiss commission है UNESCO की वो भी नेक चन को honor करती है European exposition of his work के थुरू और एक 5 महीनों का interactive show जिसका नाम था realm of नेक चन वो भी start हुआ था October से लेकर और ये leading museums में हुआ था Switzerland, Belgium, France और Italy के और नेक चन कहते हैं कि उनका जो biggest reward है या उनका जो सबसे बड़ा prize है वो यही है जब वो लोगों को उनके garden में घूमते हुए, enjoy करते हुए देखते हैं तो इसी के साथ खतम होता ह है हमारा ये chapter, landscape of the school